अरे यार business studies को कैसे पढ़ूं, मुझसे तो ये business studies होती ही नहीं है। मैं इतना ज्यादा परेशान हूं ना, मुझे यही समझ में नहीं आ रहा कि मैं business studies को आखिर पढ़ूं कैसे। अब मैं पढ़ने बैठता हूं तो समझ में नहीं आता, केस स्टडी करने बैठता हूं केस स्टडी समझ में नहीं आती, नंबर बिल्कुल नहीं आते, आखिर मैं करूं क्या? तो अगर आप यही सोच रहे हैं और अगर आपके साथ यही सिचुएशंस हो रही हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरी वीडियो देखना, ध्यान से देखना, ठीक है जी। और अगर जल्दी में हो तो 1.25 या 1.5 करके देख लेना, लेकिन ये सारी टिप्स आपके लिए बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होने वाली हैं, ठीक है। तो how to study business studies और master tips to score business studies के अंदर 100 आउट ऑफ 100 लाने के जुगाड़ टेक्निक्स बाल को देने वाला हूं। तो भैया बहुत शानदार जो है ये वीडियो है, दिल से बना रहा हूं वीडियो, दिल से, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मेरे भाई जो कुछ बेसिक बातें आपको समझनी है वो ये समझनी है कि सर सबसे पहले कि जी कितने महीने बचे हैं। तो सर मेरे पास नवंबर बचा हुआ है, नवंबर भी सर तो दिवाली चल जाएगी, दिवाली आ जाएगी, फिर सर वो टाइम नहीं बचे। लेकिन चलो मान लेते हैं कि सर 15 तारीख के बाद मैं पढ़ने बैठूंगा, तो आधा महीना सर नवंबर का बचा, एक महीना आपका दिसंबर बचा, एक महीना जो है आपका जनवरी बचा, ठीक है जी। और सर तो दिसंबर जनवरी आधा महीने ये वाला, आधा महीना फरवरी का गाइस। तो क्या देखने को मिल रहा है मेरे भाई, ऑलमोस्ट 3 महीने बचे, क्योंकि 15 फरवरी के बाद तो एग्जाम शुरू हो ही जाते हैं, ठीक है। तो 3 महीने के बाद को प्रॉपर सबसे पहले एक शेड्यूल बनाओ। शेड्यूल का मतलब ये नहीं कि सब डेली डेली शेड्यूल बना रहे हैं, नहीं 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 नहीं, आप बस ये बना लो कि आने वाले 10 दिन में आपको कौन सी बुक के कौन कौन से चैप्टर खत्म करने हैं, ठीक है। ये मैं सिर्फ बिजनेस के लिए नहीं बोल रहा हूं, मैं बाकी सब्जेक्ट के लिए भी ऐड कर सकता हूं उसके अंदर। सर मान लो business studies के अंदर सर 10 दिन के अंदर business studies के अंदर चैप्टर नंबर जो है मेरा 9 और 10 खत्म हो जाना चाहिए सर, 9 10 11 खत्म हो जाना चाहिए सर। वैसे ही अकाउंटेंसी में सर मेरे स्टार्टिंग के 3 चैप्टर खत्म हो जाना चाहिए सर, इकोनॉमिक्स के अंदर सर 2 चैप्टर खत्म हो जाना चाहिए। तो सबका जो है एक शेड्यूल बनाओ, एक डेडलाइन बनाओ कि सर मुझे रिवीजन जो है इतने दिनों में इतनी कर लूंगा, इतने दिनों में इतनी कर लूंगा। तो make a make a schedule, study schedule for upcoming 3 months. 3 महीने का शेड्यूल शेड्यूल बना लो बाल को, मास्टर शेड्यूल बना लो, क्योंकि अब आप इसको अगर चेंज करोगे ना, अगर आपने वो शेड्यूल फॉलो नहीं किया ना, तो सच मान लीजिए आप जिंदगी में और business studies के अंदर खासकर 12th क्लास में खासकर अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे। तो अगर आप ये सोच रहे हो सर कोई ऐसा जुगाड़ जिसके थ्रू मैं अच्छा स्कोर कर लूं, तो 3 महीने बचे हैं, ये लास्ट के 3 महीने अभी भी सब कुछ पलट के रख सकते हैं। वो ओवर की लास्ट बॉल पे छक्का पड़ जाए तो पूरे ओवर की कमी खत्म हो जाती है। सिमिलरली ये लास्ट के 3 महीने अगर आप ढंग से पढ़ लिए ना तो पूरे साल की कमी खत्म हो जाएगी। 3 महीने बचे हुए हैं, वो शेड्यूल बना लो, सर आप कोई शेड्यूल बना के दे दो। अब यार अब ये भी बना के मैं ही दे दूं। अब मैं ये जुगाड़ बताऊं कि तीन महीने में आपको शेड्यूल बनाना है और फिर मैं शेड्यूल में बना के दे दूं, तो आप लोग क्या करोगे? क्योंकि मुझे नहीं पता आप कितने बजे उठते हो, मुझे नहीं पता कि आप नाइट आउल हो या क्या कहते हैं वो डे ड्रीमर, ठीक है। तो ये आपको सोचना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा। आपकी अकाउंटेंसी कितनी स्ट्रांग है, कितनी वीक है, आपको पता है। कितने घंटे आपकी अकाउंटेंसी को चाहिए, कितने घंटे मैथ्स को चाहिए, आपको पता है। तो खुद बनाना, खुद खुद बैठ के बनाना तीन महीने का प्रॉपर शेड्यूल। सर उसके बाद revise through one shots. So schedule बनने के बाद आप वन शॉट देखो, रिवाइज करो, वन शॉट देखो, रिवाइज करो। वन शॉट वीडियो बालको जो है हमारा Vishwaas Batch के अंदर आप लोगों के लिए ऑलरेडी आ रहा है, ठीक है जी, उसको देखिए और अपना जो रिवीजन है गाइस वो वन शॉट के थ्रू करना शुरू कर दो, क्योंकि अब आपके पास टाइम नहीं है कि lecture number one, lecture number two देखेंगे, फिर लेक्चर नंबर थ्री देखेंगे, फिर लेक्चर नंबर फोर देखेंगे और चैप्टर वन से लेके ट्वेल्थ तक खत्म कर लेंगे। तो इतना टाइम आपके पास अब नहीं है। आपको वन शॉट या फास्ट फॉरवर्ड, ठीक है जी, या कोई ऐसा कुछ करना पड़ेगा कि आप लोग जो है बैक टू बैक फटाफट अपनी रिवीजन खत्म कर दो। तो भैया वन शॉट जो है देखना शुरू करिए, मैं बस यही बोलूंगा, वन शॉट देखना शुरू कर दो और वन शॉट के थ्रू अपनी रिवीजन शुरू कर दो। क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं, अगर आप चाह रहे हैं कि सबको हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने हैं, तो वन शॉट के थ्रू फटाफट आप लोग अपना रिवीजन करना शुरू कर दीजिए। अच्छा, ये उनके लिए भी है जो बिल्कुल जीरो है और जिन्होंने अपना कोर्स खत्म कर लिया है, नाइंटी परसेंट खत्म कर लिया और उनका टारगेट है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने का, तो ये उनके लिए भी है कि आप जो रिमेनिंग चैप्टर्स हैं उसको तो कर लो अच्छे से, लेकिन बाकी चैप्टर्स की रिवीजन शुरू कर दो, हैंड टू हैंड पैरेलली लेके चलो, और उसके साथ साथ क्या होगा, आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड स्कोर कर पाएंगे। Sir use quality study material. देखो क्वालिटी स्टडी मटेरियल ये नहीं है जो बहुत महंगी आती है, नहीं। क्वालिटी स्टडी मटेरियल वो भी नहीं है जो भैया मैं देता हूं, वो भी नहीं सकती। क्वालिटी स्टडी मटेरियल वो होता है कि जो आप खुद बनाएं तीन चार बुक्स के लिए। सर टाइम ही नहीं बचा, टाइम नहीं बचा तो कोई बात नहीं, एक काम कर लो फिर, अगर टाइम नहीं बचा है तो एक छोटा सा काम कर लो मेरा, जो मैं बता रहा हूं आप लोगों को। क्या सर जी, आप जो है स्टडी मटेरियल के लिए आ, जो आपने पूरे साल में लिखा है, जो पढ़ा है ना, उसी के माइंड मैप्स बना, ठीक है जी, शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं, माइंड मैप्स बना लो, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लिख लो, इंपॉर्टेंट हेडिंग हेडिंग लिख के बना लो, कोई दिक्कत नहीं, एक्सप्लेनेशन उसके साथ साथ कीवर्ड लिख लो, ठीक है। तो क्वालिटी स्टडी मटेरियल या तो आपने ऑलरेडी बना लिया होगा भाई, जो टॉपर्स है, जो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड टारगेट कर रहे हैं, उनके पास क्वालिटी स्टडी मटेरियल होगा, ठीक है जी। जिसके पास नहीं है उसका जुगाड़ बता दिया मैंने कि जो आपने क्लास वर्क में किया है, जो आपने, आ, जो आपको नोट्स मिले हुए हैं, उसका एक जो भी आपके पास अवेलेबल है उसको जोड़ लो और वही क्वालिटी हो गया।
ठीक है जी, बहुत महंगी महंगी किताबें खरीदने की जरूरत नहीं है, मैं फिर बोल रहा हूं, ठीक है। तो क्वालिटी स्टडी मटेरियल वो होता है जिसके ऊपर आप डिपेंड रह सकते हो और जो आप उसको अच्छे से यूज कर सकते हो, ठीक है जी। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्वालिटी का मतलब नहीं समझते। हमें लगता है कि चैप्टर वन जो है अपने इससे पढ़ लिया, अब मेरा दोस्त दूसरी बुक से पढ़ रहा है, यार वो बढ़िया होगी वो ले आता हूं, ठीक है। तीन दिन बाद हमारे टीचर ने बोला कि भाई ये वाली बुक बढ़िया है, हम वो भी ले आए। ये मत करो, जो आपके पास है वो क्वालिटी स्टडी मटेरियल है, उसको बस ढंग से पढ़ लो एक बार, ठीक है जी, ओके। उसके बाद don't focus too much on language, now focus on concept clarity. Sir बहुत ज्यादा लैंग्वेज मत घुसो यार, बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं सर, लर्न, लर्न कर रहे होते हैं, रोट लर्निंग कर रहे होते हैं। Planning is a process of deciding in advance what to do, how to do, when to do, who is to do it. Planning is a process of planning, planning is a process of planning is a process of planning is a process of deciding in advance what to do, how to do, when to do, who is to do it. ये नहीं करना, ये मत करना, सिर्फ कंसेप्ट क्लैरिटी फोकस करो, लैंग्वेज पे नहीं। सर क्या करें, कब करें, कैसे करें, कौन करना है, प्लानिंग होता साइड कर, साइड करो, इसे खत्म हो गया, ठीक है। Planning is the process of, process of मत करो भाई, लैंग्वेज मत जाओ, कंसेप्ट क्लैरिटी फोकस करो। कंसेप्ट क्लैरिटी है तो you can score 100 out of 100। Language थोड़ी बहुत आप अपनी उन्नीस बीस बना के लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा, डिट्टो बुक की लिखनी नहीं है, ठीक है जी, ओके। जो भी बोल रहे हैं कि डिट्टो बुक की लिखनी है, नहीं, नहीं लिखनी, डिट्टो बुक की नहीं लिखनी, क्योंकि जिसने बुक लिखी है वो भी अपनी लैंग्वेज में लिखा है उसने। तो आप लोग भी अगर कंसेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए, कीवर्ड्स होने चाहिए सारे उसके अंदर, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वो उसके अंदर होना चाहिए। अगर है ना तो आप कुछ भी ऊपर नीचे लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो don't focus too much on the language, focus on concept clarity, focus on concepts, focus on keywords, ठीक है। Sir use mnemonics and acronyms guys, ठीक है, जैसे बाल को पोस्ट डीसी हमारा है एक्रोनिम्स गाइस, ठीक है, तो एक्रोनिम्स का यूज करिए बाल को और याद करिए, क्योंकि मान लो फीचर्स हैं, इंपॉर्टेंस हो गई डिसेंट्रलाइजेशन की, आरडीएफडीसीडी, क्या किया सर मैंने आरडीएफडीसीडी। तो आप एक्रोनिम्स का इस्तेमाल करके, बहुत सारे बच्चे हमें बोलते हैं सर मुझे फीचर्स याद ही नहीं हो रहे, इंपॉर्टेंस याद ही नहीं हो रही, लिमिटेशंस याद नहीं हो रही, कोई बात नहीं, आप इन तरीके से याद करो। Post DC planning organising staffing directing controlling, RDFDCD, relief to top management, develop initiative among subordinates, RDFD facilitate growth, better decision making, ठीक है जी। उसके बाद CD control and coordination and decision will be better. तो क्या है सर ये सारे क्या हैं जी, ये सारे एक्रोनिम्स, एक्रोनिम्स का इस्तेमाल करके भी हम लोग अपनी कंसेप्ट के ऊपर, अपने you know, uh, सारे टॉपिक्स के ऊपर पकड़ बना सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद your strength must be case study. बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर मुझसे केस स्टडी नहीं होती, सर मेरी तो वीकनेस है केस स्टडी, सर मैं तो केस स्टडी देख के सर छोड़ के आ जाता हूं। नहीं, आपका वीकनेस नहीं होना चाहिए केस स्टडी, आपकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए। तो अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे 100 में से 100 नंबर लाने हैं, तो एक काम सबसे पहले करना शुरू कर दो, टॉपिक छोड़ो, केस स्टडी पकड़ लो। वन शॉट के थ्रू वीडियो देखो, केस स्टडी पकड़ लो। Your strength must be case study, not your weakness. ध्यान रखना, केस स्टडी पे इतना काम करो, इतना काम करो, इतना काम करो कि आपकी केस स्टडी आपकी स्ट्रेंथ बन जाए। और जिस दिन आपकी केस स्टडी स्ट्रेंथ बन जाएगी ना, उस दिन आपको 100 में 100 लाने से कोई रोक ही नहीं सकता। ध्यान रखना इस बात को। Work on presentation and answer writing. Sir मुझे कंसेप्ट क्लैरिटी हो गई, सर मेरी केस स्टडी पकड़ हो गई, लेकिन कई सारे बच्चे क्या करते हैं, प्रेजेंटेशन पे काम ही नहीं करते। उनको लगता है business studies में प्रेजेंटेशन, business studies में डायग्राम बनाओ, डायग्राम बिजनेस में डायग्राम ये कहां से आ गया सर, हमारी बुक में तो कोई डायग्राम नहीं है। भैया नहीं है तो बनाओ, पता करो, ठीक है जी, ओके। तो डायग्राम्स बाल को प्रेजेंटेशन में आपको यूज करना है, आंसर राइटिंग फोकस करना है। 3 नंबर में कितने वर्ड्स लिखने चाहिए, कैसे लिखने चाहिए, 4 नंबर में कितने वर्ड्स लिखने चाहिए, कैसे लिखने चाहिए, 6 में कितने लिखने चाहिए, कैसे लिखने चाहिए, इस पे काम करना है आपको। अगर आप 100 में 100 नंबर लाना चाहते हो ना, तो प्रेजेंटेशन और आंसर राइटिंग में काम नहीं करोगे तो सब कुछ आता हुआ, केस स्टडी पकड़ होती हुई, कंसेप्ट क्लैरिटी होते हुए, रिवीजन करने के बाद भी आप 100 में 100 नहीं ला पाओगे जब तक आप प्रेजेंटेशन और आंसर राइटिंग में वर्क नहीं करते हो। Sir practice previous year questions, sample papers. Sir previous year questions जो पिछले साल एग्जाम में आए हैं और जो सैंपल पेपर है उसकी प्रैक्टिस करो मेरे भाई, दिन रात प्रैक्टिस करो उसकी। क्योंकि देखो क्या होता है कि पूरी पूरी किताब थोड़ी पढ़नी है जनवरी में, पूरे पूरी पूरी किताब थोड़ी पढ़नी है फरवरी के अंदर। हमें क्या करना है सर, सैंपल पेपर उठाना है, पूरा सैंपल पेपर सॉल्व करना है 3 घंटे में, 2 क्वेश्चन नहीं हुए वो 2 क्वेश्चन रिवाइज करो, ठीक है जी। लास्ट का बोर्ड पेपर उठा लो, सॉल्व करो, जो 2 क्वेश्चन नहीं हुए वो 2 क्वेश्चन रिवाइज करो। तो ऐसे तैयारी करनी है guys. Okay sir, learn from your past mistakes. Sir अभी फर्स्ट टर्म हो गया सर, सर फर्स्ट टर्म हो गए, कुछ लोगों के यूटी हो गए होंगे, सेकंड यूटी भी हो गए होंगे बाल को सेकंड टर्म वाले, है ना। तो फर्स्ट टर्म वाले को जो गलतियां करी आपने वो मत करना। क्या कि लास्ट के 5 दिन में आप बिजनेस पढ़ रहे हो, ये मत करना। business studies बाल को टाइम देना पड़ेगा आपको। तो लास्ट के 5 दिन में एग्जाम से 2 दिन की छुट्टी मिली, उस 2 दिन में हमने पूरी दिन रात जाग लिए और बिजनेस स्टडी खत्म कर ली, तो ये मत करना। You learn from your past mistake, क्योंकि एग्जाम वाले दिन आप लोग बोल रहे थे कि थोड़ी और पढ़ लेता ना तो अच्छा आ जाता यार, बस तो टाइम ही तो नहीं मिला मेरे को। सेकंड टर्म में मैं टाइम दूंगा, और अगर आपने फिर से वही 4 दिन पहले business studies उठाई और कोशिश की सब कुछ खत्म कर दूं तो नहीं होगा। आज बता रहा हूं नहीं होगा, 100 में 100 नहीं ला पाओगे। पास्ट मिस्टेक सर प्रेजेंटेशन में काम नहीं कर पाए थे सर, सर ज्यादा लिख दिया था एंड में 2 क्वेश्चन छूट गए थे सर, एक क्वेश्चन छूट गया था सर, टाइम नहीं बचा सर। तो जो भी मिस्टेक्स आपने टर्म 1 में करी उनसे सीखना, learn from your past mistake guys.
और लास्ट बाल को believe in yourself, you are a champion. बहुत सारे बच्चे सोचते हैं सर क्या अब भी पॉसिबल है क्या सर, सर मैं क्या अब भी 100 में 100 नंबर ला सकता हूं क्या सर? तो भैया आप ला सकते हो, अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ रखा है ना, और अगर आपने क्लासेस ले रखी है ना, आपने टर्म वन की तैयारी अच्छे से करी थी ना, तो भैया मैं आपको बता रहा हूं कि yes still you can score 100 out of 100। बस बिलीव ऑन योरसेल्फ, अपने ऊपर विश्वास करो कि हाँ भाई तू कर सकता है, अपने ऊपर विश्वास कर कि हाँ भैया तू चैंपियन है, तू कर सकता है। इतिहास रटना नहीं है, इतिहास रचने का टाइम है भाई इस बार, और मैं इतिहास रचूंगा, मैं दुनिया को दिखाऊंगा कि ट्वेल्थ क्लास में मैं कौन हूं। तो बिलीव इन योरसेल्फ सबसे पहला काम आपको यह करना है। बहुत सारे लोगों को बिलीव ही नहीं होता कि मैं कर सकता हूं सर, अब तो कहां पॉसिबल है सर, सर नहीं हो सकता सर। भाई पहले बिलीव तो कर। अगर तूने पहले ही मान लिया कि तू कर नहीं सकता, तू कर नहीं सकता, तो तुझे पहले मानना पड़ेगा कि हाँ यू आर अ चैंपियन, ठीक है जी। और अगर आपने ये मान लिया कि आप चैंपियन हो तो आधी लड़ाई तो आप ऐसे जीत गए, ठीक है। तो believe in yourself, you are a champion guys, and तैयारी शुरू करो, पढ़ना शुरू करो। 100 में 100 नंबर आए चाहे ना आए, आपके बहुत अच्छे नंबर जरूर आएंगे। और मैं बता रहा हूं जो बच्चे अपने 90% तक तैयारी कर चुके हैं उनके 100 में 100 आ जाएंगे अगर ये सारे स्टेप्स फॉलो करते हो तो। और जो सर स्टार्टिंग वाले हैं, जो सर हमने कुछ पढ़ा ही नहीं, बिल्कुल जीरो नील बटा सन्नाटा है जी, हम 90% अब भी पॉसिबल है, 95% अब भी पॉसिबल है, 100% भी पॉसिबल है, तो दिल से लग गया तो, ठीक है भाई, ओके। तो बस thank you so much guys, ये सारी चीजें फॉलो करो और मैं चाहता हूं कि तुम 100 में 100 स्कोर करो गाइस। कोई दिक्कत परेशानी आए कमेंट में डाल देना बाल को, मैं देखूंगा कमेंट्स आप लोगों के और उसके ऊपर बाल को दोबारा से एक वीडियो लेकर आएंगे, ठीक है जी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपनी पढ़ाई जारी रखिए। business studies में 100 में 100 स्कोर करने के लिए दिन रात एक कर दीजिए और आते रहिए, अटेंड करते रहिए हमारे लेक्चर्स को। Till then bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत गाइस, टेक केयर।